Sharjah T ten dream eleven match prediction, F L versus Q D dream eleven match prediction, Sharjah C B F S T ten dream eleven team. तो दोस्तों शारजा टी टेन टूर्नामेंट का एक और मुकाबला F L versus Q D के बीच में एक बार फिर से शारजा क्रिकेट स्टेडियम के विकेट पर खेला जाएगा। और यहाँ का विकेट देखा जाए दोस्तों तो बैलेंस्ड विकेट रहता है, लेकिन दोस्तों जो एक्स्ट्रा एडवांटेज है वो यहाँ पे बल्लेबाजों को मिल रहा है। कल के दिन दो मुकाबले हुए थे। पहले मुकाबले में पीएसटी ने दोस्तों दस ओवर में इक्यासी रन बनाए थे, सामने वाली टीम ने मात्र छह पॉइंट तीन ओवर में मुकाबला ईजिली छह विकेट से विन किया। और दूसरा मुकाबला देखोगे तो बीजी ने दोस्तों यहाँ पर एक हाईएस्ट टोटल बनाया था, जिसमें दोस्तों इन्होंने दस ओवर में एक सौ सैंतीस रन बनाए और सामने वाली टीम पीछे से अट्ठानवे रन बना पाई थी और एसएसएल की टीम वो उनचालीस रन से मुकाबला हार गई थी। यानी आप देखोगे दोस्तों छह पॉइंट तीन ओवर में तिरासी बने हैं, दस ओवर में एक सौ सैंतीस बने हैं, यानी जो बल्लेबाज पोटेंशियल के हिसाब से बल्लेबाजी कर रहे हैं वो यहाँ पर काफ़ी अच्छे रन बना रहे हैं। बाकी दोस्तों पिच को लेकर जो भी कोई फ्रेश अपडेट मुझे मिलेगी वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दो लिंक है दोस्तों, वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एफएल से। आप भी वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों विकेट कीपिंग में यहाँ से वजाहत भट्ट हैं जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। एक मैच में छहत्तर बनाए थे, उसके बाद आठ में बारह, अठारह में सत्रह, तीन में जीरो इनका रिसेंट रहा है। बैटिंग डिपार्टमेंट में भरत जेठवा है, इनका दोस्तों कहीं पर भी मुझे कोई रिकॉर्ड्स वगैरह नहीं मिला। सफीर तारिक के बारे में बात करें तो मिड ऑर्डर के अटैकिंग बल्लेबाज हैं, बीस में चौबीस, सत्रह में बत्तीस, नौ में सात में उन्नीस इनका रिसेंट है। यानी अगर टीम चाहे तो इनको ऊपर भी प्रमोट करके बैटिंग के लिए ला सकती है। सैमी खान है, कई बार वन डाउन कई बार टू डाउन खेलते हैं। छः, नौ, तियालीस और बीस में तेईस इनका रिसेंट रहा है। इनके बाद तारिक हुसैन है, ओपन या फिर वन डाउन बल्लेबाजी करते हैं। चार मैच की चार इनिंग में ओवरऑल दोस्तों अड़तालीस रन इनके नाम है। रिसेंटली देखोगे तो दो, दो, सोलह में पंद्रह और पच्चीस में पच्चीस इनका रिसेंट रहा है। ऑलराउंडर सेक्शन में अब्दुल हाफिज अफरीदी हैं जो कि टीम के लिए ओपन करते हैं, टीम के कैप्टनसी भी करेंगे। अटैकिंग बल्लेबाज है, चौदह, उन्नीस, तिरपन, पाँच में दस इनका रिसेंट रहा है। ओवरऑल छब्बीस का बैटिंग एवरेज है। बॉलिंग में सिर्फ पार्ट टाइमर गेंदबाज है दोस्तों, कुछ ज़्यादा बॉलिंग वगैरह नहीं करते हैं। अब्दुल मलिक हैं, टॉप ऑर्डर में खेलते हैं, ज़्यादातर ओपन ही करते हैं। रिसेंटली इक्कीस, जीरो, चार और तैंतीस इनका रिसेंट रहा है। बॉलिंग में पिछले तीन मैच में दोस्तों इन्होंने टोटल पाँच ओवर डाले हैं और एक विकेट निकाला हुआ है। ओवरऑल देखोगे बैटिंग में पच्चीस का एवरेज है, बॉलिंग इतनी ज़्यादा खास नहीं रहती। हासिब अफरीदी और जैन हसन है, इन दोनों प्लेयर्स का कोई भी रिकॉर्ड्स वगैरह अवेलेबल नहीं है। इनके बाद यहाँ से बात करें सेन आलम के बारे में तो दोस्तों सेन आलम ने एक मैच में सत्ताईस गेंदों में अटैकिंग सैंतालीस नाबाद बनाए थे। एक मैच में एक गेंद में छः, एक में जीरो, यानी दोस्तों अटैकिंग बल्लेबाज है, कभी भी आउट हो सकते हैं, कभी भी रन लगा सकते हैं। और बॉलिंग देखोगे दोस्तों तो तीन मैचेस में बॉलिंग की थी इन्होंने, चार विकेट निकाले थे। तो ग्रैंड लीग में सेन आलम दोस्तों आपके लिए बिल्कुल एक पावर पिक रहेगी। बॉलिंग डिपार्टमेंट में जाहिर सिद्ध की नजर आएंगे, पांच मैचेस की पांच इनिंग में तीन विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं। आसिफ सद्दाब है दोस्तों, पिछले खेले गए पांच मैच में से एक मैच में तीन विकेट हैं, बाकी के चार मैचेस में कोई विकेट नहीं मिला हुआ। नकाश बासरत हैं, तीन मैचेस में से दोस्तों इन्होंने दस ओवर बॉलिंग की है, एक मैच में दो विकेट हैं, बाकी के दो मैचेस में विकेट नहीं मिले। हार्दिक पाई है, तीन इनिंग में दोस्तों पाँच विकेट इन्होंने निकाले हैं, ज़बरदस्त विकेट टैकर गेंदबाज है। रिसेंटली जो ओडीआई मैचेस हुए थे दोस्तों वहाँ पर भी हार्दिक पाई ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था। सैयद काशिफ आलम का रिकॉर्ड मुझे नहीं मिला। मोहम्मद राशिद हैं, अच्छे गेंदबाज हैं दोस्तों। टीम कई बार चार ओवर कंप्लीट डलवाती थी, कई बार दोस्तों एक दो ओवर भी ये डालते हैं, तो ये थोड़ा सा इनका रिस्क रहता है। हालांकि पिछले चार मैचों में तीन विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं। अभी दोस्तों हम बात करते हैं क्यूडी के बारे में। क्यूडी की ओर से दोस्तों विकेट कीपिंग में नदीम करमबात है जो कि टीम के लिए ओपन करते हैं। सत्ताईस में अड़तालीस, सात में सात, तेरह में सत्रह, पाँच में सात, पाँच अटैकिंग टाइप के बल्लेबाज हैं। मोहम्मद फ़हीम फरहान हैं, कई बार टू डाउन तो कई बार फोर डाउन खेलते हैं। चौवालीस में चौंसठ, इकतालीस में बहत्तर, चौदह में बारह। तो दोस्तों रिसेंटली ये भी ठीक ठाक प्रदर्शन करके आए हैं। बैटिंग डिपार्टमेंट में अब्दुल रहीम खान है, काफ़ी लेट बैटिंग करते हैं, रिसेंटली प्रदर्शन भी काफ़ी ख़राब रहा है। उमेर यासीन है, कभी ओपन कभी वन डाउन कभी टू डाउन खेलते हैं। उन्नीस तिरसठ, बारह में छब्बीस, सात में दस अटैकिंग बल्लेबाज हैं दोस्तों, बिल्कुल एक पावर पिक रहने वाली है। अब दोस्तों बल्लेबाज में बासित अली, अनिल कुमार शर्मा, रिजवान अहमद, उस्मान शेख, इन चारों प्लेयर्स का दोस्तों कहीं पर भी कोई भी अच्छा रिकॉर्ड्स है वो अवेलेबल नहीं है। फेक रिकॉर्ड्स ही दोस्तों यहाँ पर आपको कहीं मिल सकते हैं। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ से दोस्तों आरिफ रहमान हैं जो कि बल्लेबाजी के अंदर दोस्तों मिड ओवर में खेलते हैं। ओवरऑल देखोगे अड़तीस का एवरेज है, उन्नीस में चौंतीस, बीस में बीस, पाँच में आठ इनका रिसेंट रहा है। बॉलिंग में देखोगे नौ इनिंग में बारह विकेट हैं। बॉलिंग ज़्यादा अच्छी करते हैं अगर हम कंपेयर करें बैटिंग की तो दोस्तों बिल्कुल इंपॉर्टेंट पिक है। खालिद अरमानी है, बैटिंग में मिड ऑर्डर में खेलते हैं, तेरह दो सत्रह पाँच इनका रिसेंट है। बॉलिंग में दोस्तों अरमानी है वो चार ओवर कंप्लीट डालते हैं और पिछले खेले गए चार मैचेस के अंदर इन्होंने पाँच विकेट टीम को निकाल के दिए हैं, जिसमें से एक ही मैच में इन्होंने चार विकेट निकाले थे। हामिदी हैं, इनका रिकॉर्ड्स वगैरह नहीं है। मोहम्मद रेहान शाह हैं, बैटिंग में देखोगे उनतीस छः, बीस में अट्ठाईस रहा है। बॉलिंग में सिर्फ पार्ट टाइम गेंदबाज है, ज़्यादा बॉलिंग वगैरह नहीं करवाते हैं। मुख्तार अहमद है, बैटिंग में दोस्तों नंबर छः या सात पर आते हैं, छः में छः नाबाद, दस में उनतीस नाबाद इनकी बल्लेबाजी है। और मुख्तार अहमद बॉलिंग भी काफ़ी कमाल की करते हैं दोस्तों। पिछले खेले गए।
चार मैचेस के अंदर ये नौ विकेट निकाल कर आए हैं। तो मुख्तार अहमद बॉलिंग डिपार्टमेंट में तो बिल्कुल बेहतरीन पिक रहेगी। नसीब खान है दोस्तों, इनको ऑलराउंडर सेक्शन में डाला हुआ है। ये दोस्तों टीम के लिए ओपन करने वाले हैं। 113 बनाए थे छप्पन गेंदों में, 22 में 40, 30 में 23, 6 में 14, यानी जब तक क्रीज पे रहेंगे दोस्तों आपको बड़े हिट दिखाने वाले हैं। बॉलिंग में भी पिछले खेले गए दोस्तों तीन मैचेस में इन्होंने चार ओवर सॉरी आठ ओवर बॉलिंग की है और तीन विकेट निकाले हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में जाहिर अहमद हैं। बैटिंग दोस्तों 18 में 22, 2 में 10, यानी अटैकिंग बल्लेबाज हैं। कभी ओपन, कभी वन डाउन, कभी फोर डाउन खेलते हैं। बॉलिंग में भी कभी दो तो कभी चार ओवर बॉलिंग करते हैं। दो मैच में दो विकेट हैं और एक मैच में विकेट लेस रहे हैं। जाहिद इकबाल हैं, एक मैच में बॉलिंग की थी, दो ओवर डाले, इक्कीस रन खर्च के इनको विकेट नहीं मिला। वसी उर रहमान है, खेले गए पिछले चार मैचेस के अंदर दोस्तों ये छः विकेट निकाल कर आए हैं। लगभग दोस्तों टी ट्वेंटी में चार ओवर कंप्लीट डालते हैं। उमेर डोगर का कोई रिकॉर्ड वगैरह नहीं है। इरशाद हुसैन है, दस मैचेस की नौ इनिंग में दोस्तों इन्होंने पांच विकेट निकाले हुए हैं। और दोस्तों रिसेंटली इन्होंने भी ओडीआई मैचेस खेले थे, वहां पर ठीक ठाक सा प्रदर्शन किया था। अमजद सभी भी है दोस्तों, एक मैच में एक विकेट है, तीन मैच ऐसे थे जहां पर इनको विकेट नहीं मिला। मेहरान राजा हैं, इनका दोस्तों कहीं पर भी कोई भी रिकॉर्ड्स वगैरह नहीं है। बाकी दोस्तों दोनों टीमों के पहले मैचेस हैं तो बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन में आपको कोई भी चेंज देखने को मिल सकता है। तो जो भी अपडेट होगी दोस्तों पूरी अपडेट मिलेगी आपको टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी दोस्तों हम यहाँ से बात करते हैं डेमो टीम के बारे में। तो विकेट कीपिंग में देखा जाए दोस्तों तो नदीम काकराबात हैं, ये हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज हैं, कभी भी रन लगा सकते हैं, कभी भी आउट हो सकते हैं। और मोहम्मद फ़हीम फरहान है दोस्तों, ये दोस्तों नंबर चार पर बल्लेबाजी करेंगे और ये दोस्तों मोस्टली मैचेस के अंदर बीस पच्चीस रन बना देते हैं। तो दोनों में से दोस्तों किसी को भी आप ट्राई करके चल सकते हैं। अभी के लिए दोस्तों मैं फ़हीम फरहान को ट्राई कर रहा हूँ। नदीम भी दोस्तों एक गेम चेंजर प्लेयर है जो कभी भी आपको बड़े रन बना के दे सकता है। बैटिंग डिपार्टमेंट में समी खान को मैंने रखा है, सफ़ीर तारिक हैं और इनके बाद दोस्तों उमेर यासीन को ट्राई करने वाला हूं। बाकी दोस्तों बहुत सारे ऐसे बल्लेबाज हैं जिनका मुझे कोई भी रिकॉर्ड्स वगैरह नहीं मिला, तो उनको मैं अपनी टीम में ट्राई करके नहीं चलने वाला। ऑलराउंडर सेक्शन में जाएंगे तो नसीब खान है, ज़बरदस्त ऑलराउंडर प्लेयर हैं। आरिफ रहमान भी दोस्तों गेम चेंजर प्लेयर हैं। मुख्तार अहमद बॉलिंग काफ़ी ज़बरदस्त करते हैं, बैटिंग में भी कुछ रन बना सकते हैं। अब्दुल हाफिज़ अफरीदी टीम की कैप्टनसी करेंगे और बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी करते हैं। तो इन चारों ऑलराउंडर प्लेयर्स के साथ दोस्तों मैं यहाँ से ट्राई करने वाला हूँ। खालिद अरमानी है दोस्तों, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना। इनके अलावा दोस्तों कोई अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखा जाए दोस्तों तो मेहरान महबूब है, कुछ ज़्यादा रिकॉर्ड्स वगैरह मुझे नहीं मिला इनका। अभी देखोगे तो वसीउर रहमान, मोहम्मद राशिद और हार्दिक पाई है, इन तीनों प्लेयर्स को दोस्तों मैं ट्राई करके चलने वाला हूं। इनके अलावा दोस्तों अगर किसी अदर प्लेयर को आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं, मैं सिर्फ रिकॉर्ड बेसिस के ऊपर अपनी टीम है वो बनाने वाला हूँ।
तो अभी के लिए दोस्तों ये जो आप हमारी स्क्रीन पर टीम देख रहे हैं ये एक दोस्तों डेमो टीम रहने वाली है। जो मेरी फाइनल टीम होगी दोस्तों वो पूरी तरह से टॉस के ऊपर डिपेंड रहेगी और टॉस के बाद जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट वगैरह होगी, वो पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिए, जहां से आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। बात कैप्टन और वाइस कैप्टन की करें उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है और वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो भाई की मेहनत और मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो कैप्टन दोस्तों नसीब खान और वाइस कैप्टन मैं आरिफ रहमान को बना रहा हूं। इनके अलावा दोस्तों जो मुख्तार अहमद है वो भी ज़बरदस्त पिक है, हाफिज़ अफरीदी है, इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। यानी चारों के चारों ऑलराउंडर प्लेयर हमारे लिए काफ़ी अच्छी पिक रहेगी। ग्रैंड लीग के बारे में बात करें तो सैमी खान है दोस्तों, उमेर यासीन है, मोहम्मद फरहान के साथ जा सकते हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में दोस्तों कोई ऐसा ज़बरदस्त गेंदबाज नहीं लग रहा मुझे जिसको हम ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। बाकी फाइनल अपडेटेड टीम और कैप्टन वाइस कैप्टन की इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.